हाँ तो इलेवेंथ क्लास देखिए बेटा, जो गद्य खंड है उसका पहला पार्ट नमक का दारोगा हमने पढ़ लिया था प्रेमचंद जी का। आज हम इसके प्रश्न उत्तर करेंगे। ठीक है बेटा, पहला प्रश्न देखिए आप इसका। कहानी का कौन सा पात्र आपको सर्वाधिक प्रभावित करता है और क्यों? दो प्रश्न इसमें हैं, दो प्रश्नों के उत्तर आपको किस तरीके से देना है। देखिए बेटा, कहानी का कौन सा पात्र आपको सर्वाधिक प्रभावित करता है? वंशीधर जी का करता है, ठीक है, सर्व, क्योंकि वो ईमानदार थे, ठीक है। तो कौन सा पात्र, पहले तो आपको पात्र का नाम लिखना है, ठीक है, कि वंशीधर जी का पात्र हमको सर्वाधिक क्या करता है, प्रभावित करता है, ठीक है। अब दूसरा प्रश्न इसमें आया है, वो क्यों करता है? क्योंकि वंशीधर जी तो थे जो वो ईमानदार थे और उनके कर्तव्य के प्रति उनकी क्या थी, सही सच्ची निष्ठा थी, ठीक है बेटा। क्यों करता है? क्योंकि जो मुंशी वंशीधर जी थे वो कर्तव्यनिष्ठ थे और ईमानदारी के प्रति उनकी सच्ची श्रद्धा थी, ठीक है। और वो जैसे नमक विभाग में दारोगा के पद पर उनको नियुक्त किया गया था, तो दारोगा के पद पर नियुक्त होने के बाद भी वो भ्रष्टाचार से पूरी तरह से क्या हुए थे, निर्लिप्त रहे थे, अर्थात वो भ्रष्टाचार में लिप्त नहीं रहे थे, ठीक है। तो किस प्रकार आपको किस प्रकार से इसका उदाहरण देना है, उदाहरण के माध्यम से आपको इसको किस प्रकार से समझाना है कि उसी प्रकार जिस प्रकार कीचड़ में यानी दलदल में कमल रहने के बावजूद भी उसमें कीचड़ का एक दाग नहीं लगता है, उसी प्रकार भ्रष्टाचारियों के मध्य रहने के बाद भी मुंशी वंशीधर उनके प्रभाव से क्या रहते हैं, निर्लिप्त रहते हैं, अर्थात भ्रष्टाचार में वो लिप्त नहीं रहते हैं, ठीक है बेटा। तो इस प्रकार से आपको उदाहरण के माध्यम से इसको समझाना है, ठीक है। अब आगे देखिए, दूसरा प्रश्न इसमें देखिए कि नमक का दारोगा कहानी में पंडित अलोपीदीन के व्यक्तित्व के कौन से दो पहलू सामने आए हैं, ठीक है। पंडित जो अलोपीदीन है, ठीक है, उसके कौन से दो पहलू हमारे सामने आए। पहला तो क्या है, भ्रष्ट व्यक्तित्व है, क्योंकि वो क्या करते थे, यानी क्या करते थे वो भ्रष्ट व्यक्तित्व थे, रिश्वत देते थे, रिश्वत देकर के लिए क्या करवा लेते थे, अपना काम करवाते थे, ठीक है, यानी अपना कार्य वो धन के बल पर क्या करवा लेते थे, सिद्ध करवा लेते थे, ठीक है। किस प्रकार, आप देखिए बेटा कि आपको इसको किस तरीके से उदाहरण के माध्यम से समझाना है, ठीक है। दो व्यक्तित्व के, हमें उसके दो व्यक्तित्व के पहलू, एक तो जो शुरू में उसका व्यक्तित्व का पहलू जो हमारे सामने आता है वो तो क्या है, भ्रष्ट व्यक्तित्व है, और जो अंत में आता है, अंत में क्या है, गुणों को पहचान कर, यानी गुणों की उसने क्या कर ली थी लास्ट में, जो वंशीधर जी हैं उनके गुणों की उन्होंने पहचान कर ली थी, ठीक है। तो गुणग्राही व्यक्ति के रूप में भी वो हमारे सामने आते हैं। अब देखिए किस तरीके से उदाहरण के माध्यम से आपको इसमें समझाना है। पहला तो आपको इसमें पॉइंट क्या लिखना है कि दो व्यक्तित्व में से, यानी व्यक्तित्व के दो पहलू में से एक पहलू तो आपको लिख लेना है, कौन सा, भ्रष्ट व्यक्तित्व का, ठीक है। भ्रष्ट व्यक्तित्व में आपको क्या लिखना है, किस तरीके से वो अपना जो कार्य है वो धन के बल पर सिद्ध करवा लेते थे, ठीक है। उसी प्रकार जिस प्रकार जब वो उनका नमक पकड़ा गया था तो अदालत में यानी डिप्टी मजिस्ट्रेट को धन के बल पर उन्होंने अपने पक्ष में कर लिया था, ठीक है। डिप्टी मजिस्ट्रेट ने धन के लालच में आकर के पंडित अलाउद्दीन के पक्ष में फैसला सुना दिया था, ठीक है बेटा, पाठ में हमने पढ़ा था। और जो दूसरा इनका पक्ष आया है वो किसके रूप में आया है, गुणग्राही व्यक्ति के रूप में आया है। किस तरीके से गुणग्राही व्यक्ति के रूप में उनका जो व्यक्तित्व का दूसरा पहलू है वो हमारे सामने आया है, ठीक है, कि किस तरीके से जो अलाउद्दीन जी हैं, ठीक है, वो पंडित जो वंशीधर हैं उनकी ईमानदारी और कर्तव्यनिष्ठता से प्रभावित होकर उन्होंने उन्हें आदरपूर्वक यानी उनके घर गए थे वंशीधर जी के वे, और घर जा कर के उन्हें अपने मैनेजर पद पर उन्हें नियुक्त कर लिया था, ठीक है बेटा। किस तरीके से इसमें बताया गया है कि किस तरीके से उनका गुणग्राही व्यक्ति का जो दूसरा पहलू है वो हमारे सामने आता है कि किस तरीके से जो वंशीधर है उसकी कर्तव्यनिष्ठता और ईमानदारी से प्रभावित होकर पंडित अलाउद्दीन ने उन्हें अपने मैनेजर के पद पर नियुक्त कर लिया था, ठीक है बेटा। तो इस तरीके से आपको दोनों व्यक्तित्व के दोनों पहलू करने हैं। अब देखिए तीसरा प्रश्न, कहानी के लगभग सभी पात्र समाज की किसी न किसी सच्चाई को क्या करते हैं, उजागर करते हैं। निम्नलिखित पात्रों के संदर्भ में पाठ से उस अंश को उद्धृत करते हुए बताइए कि यह समाज की किस सच्चाई को उजागर करते हैं। यानी तीन पात्र आपको दिए गए हैं, ठीक है बेटा। तो तीन पात्रों के माध्यम से आपको ये बताना है कि ये जो पात्र हैं वो कौन-कौन सी सच्चाई को उजागर करते हैं, ठीक है। जो वृद्ध मुंशी है, ठीक है, वृद्ध मुंशी क्या किस कौन सी सच्चाई का हमें पता चलता है उनके चरित्र से, समाज में व्याप्त जो भ्रष्टाचार है, ठीक है, उसका हमें पता चलता है, ठीक है, कि किस तरीके से वो ऊपरी आय के बारे में अपने बेटे से क्या करते हैं, बातचीत करते हैं कि तुम नौकरी की तरफ तो ध्यान मत देना, ठीक है, ये तो क्या है, यानी क्या रखनी चाहिए इसको, तो ये तो मासिक जो वेतन होता है वो तो पूर्णमासी के चाँद की तरह होता है, आया और समाप्त हो जाता है, ठीक है। यानी कहने का तात्पर्य है कि वो ऊपरी आय के बारे में यानी भ्रष्टाचार के बारे में भी अपने बेटे वंशीधर से बोलते हैं, ठीक है। तो इससे क्या मिलता है हमें, भ्रष्टाचार का परिचय मिलता है, ठीक है। वृद्ध मुंशी से हमें क्या मिलता है उनके जीवन से कि भ्रष्ट उसका परिचय मिलता है, ठीक है, भ्रष्टाचार का परिचय मिलता है कि किस तरीके से वो अपने पुत्र को ऊपरी आय कमाने के लिए बोलते हैं और किस तरीके से वो कहते हैं कि जो मासिक वेतन है, जो महीने की जो कमाई होती है वो तो पूर्णमासी के चाँद की तरह होती है, आते ही क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है, ठीक है।
तो इस तरीके से उनके जीवन से हमें किसका पता चलता है? जो समाज में भ्रष्टाचार फैला हुआ है उसका हमें पता चलता है, ठीक है। अब है वकील। वकील के जीवन से हमें किसके पता चलता है? वकील का जीवन भी क्या रह गया था, इनका भी मुख्य उद्देश्य धन कमाने का रह गया था, ठीक है। इन्होंने भी धन कमाने यानी पैसा कमाने वालों का साथ किस प्रकार से दिया था, जिस प्रकार से पंडित अलाउद्दीन को जब नमक की उसमें वो पकड़े गए थे, ठीक है, गैर कानूनी तरीके से नमक दूसरी सीमा के वहाँ ले जाया जा रहा था तो उनको पकड़ लिया गया था और किस तरीके से अदालत में वकीलों ने पंडित अलाउद्दीन का साथ दिया था, यानी वो लालची हो गए थे, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हो गया था कि जब उन्होंने यानी वकीलों ने क्या किया था कि जब अदालत ने पंडित अलाउद्दीन के पक्ष में फैसला सुनाया था, ठीक है, तो वो सुनकर यानी वकील उसको सुनकर प्रसन्न हो गए थे। क्यों प्रसन्न हो गए थे? क्योंकि पंडित अलाउद्दीन के माध्यम से उन्हें क्या दी जा रही थी, रिश्वत दी जा रही थी, ठीक है। तो इसीलिए क्या इससे भी हमें क्या पता चलता है, भ्रष्टाचार का पता चलता है, ठीक है। वकीलों के माध्यम से हमें क्या पता चलता है कि उनका काम केवल नौकरी करना ही नहीं रह गया था, ठीक है, उनका काम केवल धन कमाना यानी पैसा कमाना ही रह गया था और वो सच्चाई की तरफ ध्यान न दे करके केवल पैसा कमाने की तरफ ध्यान दे रहे थे, यानी न्याय और अन्याय से उन्हें कोई मतलब नहीं था, ठीक है बेटा। वकीलों को क्या था, न्याय अन्याय से कोई मतलब नहीं था, ठीक है। तो इस तरीके से इससे भी हमें क्या चलता है, भ्रष्टाचार का पता चलता है, ठीक है। अब आगे देखिए शहर की भीड़। शहर की भीड़ के माध्यम से भी हमें क्या पता चलता है कि शहर की भीड़ के माध्यम से क्या कि जो शहरवासी हैं उन लोगों को जो दूसरे का सुख दुख है उनसे कोई भी मतलब नहीं होता है, ठीक है। यानी कोई न, जो जनता है उसको सुख दूसरों के सुख दुख से कोई मतलब नहीं आता, नहीं रहता है। और आम जनता को क्या चाहिए कि इन्हें दूसरों का मजाक बनाने के लिए कोई ना कोई बहाना चाहिए, क्योंकि ये स्वयं भी क्या रहते हैं, भ्रष्टाचार में लुप्त लिप्त रहते हैं। और जब इनकी सच्चाई सारे व्यक्तियों को पता चल जाती है, ठीक है, तो ये दूसरे व्यक्तियों को ही भला बुरा कहने लग जाते हैं। किस तरीके से ये भला बुरा कहने लग जाते हैं? जब पंडित अलोपीदीन है तो कांस्टेबल के साथ हाथों में क्या हथकड़ियाँ, हृदय में गलानी, छोबरे और गर्दन नीचे झुकाए हुए जब वो चल रहे थे, ठीक है, तो क्या हुआ था वहाँ पर, यानी भीड़ के मारे छत, यानी जब भी लोग उनको देखने के लिए क्या छतों पे चढ़ गई थी, ठीक है, तो इस तरीके से यानी लोग दूसरों का मजाक बनाने भी शहरवासी पीछे नहीं रहते हैं। जब मौका पड़ता है वो उसी का मजाक बनाने लग जाते हैं। जिस प्रकार से उन्होंने अलाउद्दीन का भी बनाया था, किस तरीके से कि उनको देखने के लिए वो छतों पर जा कर के खड़े हो गए थे, ठीक है। अब आगे देखिए, निम्न पंक्तियों को ध्यान से पढ़िए। नौकरी में ओहदे की ओर ध्यान मत देना, यह तो पीर का मजार है, निगाहें चढ़ावे चादर पर रखनी चाहिए, ऐसा काम ढूंढना जहाँ कुछ ऊपरी आय हो। मासिक वेतन तो पूर्णमासी का चाँद है जो एक दिन दिखाई देता है और घटते घटते लुप्त हो जाता है। ऊपरी आय बहता हुआ स्रोत है जिससे सदैव प्यास बुझती है। वेतन मनुष्य देता है, इसी से उसमें वृद्धि नहीं होती। ऊपरी आमदनी ईश्वर देता है और उसी से क्या होती है, बरकत होती है। तुम स्वयं विद्वान हो, तुम्हें क्या समझाऊं। अब देखिए बेटा, ये किसने बोला था? आपने यदि पाठ अच्छे से पढ़ा है तो आप बता सकते हो कि ये किसने बोला था। ये बोला था जो वृद्ध मुंशी हैं, यानी जो मुंशी वंशीधर जी हैं, उनके पिताजी ने बोला था। ठीक है बेटा, किसका कथन है ये? ये है उक्ति किसकी है? यानी जो मुंशी वंशीधर है उनके वृद्ध पिता मुंशी जी का ये कथन है। ठीक है, अब दूसरा देखिए, मासिक वेतन को पूर्णमासी का चाँद क्यों कहा गया है? क्यों कहा है? उन्होंने कहा है कि जो नौकरी तुम करते हो और नौकरी के बदले जो तुम्हें महीने पर तनख्वाह मिलती है, जो वेतन मिलता है, वो केवल एक बार ही दिखाई देता है। ठीक है, अर्थात वो पूर्णमासी के चाँद की तरह होता है और दूसरे ही पल वो क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। ठीक है, यानी पूरा महीना भी वो नहीं पकड़ता है और महीने के अंत तक जो तुम्हारी मासिक वेतन है वो समाप्त हो जाता है। इसलिए उन्होंने मासिक वेतन को पूर्णमासी का चाँद कहा है, यानी जल्दी वो समाप्त हो जाता है। ठीक है बेटा, आगे देखिए, क्या आप एक पिता के इस व्यक्तित्व से सहमत हैं? नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वो अपने पुत्र को पैसों का लालच देते हैं, भ्रष्टाचार करने के लिए उकसाते हैं। ठीक है, क्योंकि हमें पिता के इस व्यक्तित्व से हम सहमत नहीं हैं, क्योंकि वो अपने जो पुत्र है वंशीधर जी, ठीक है, उनको किसकी शिक्षा देते हैं? भ्रष्टाचरण करने की शिक्षा देते हैं, जबकि उनको ऐसी शिक्षा नहीं देनी चाहिए। ठीक है बेटा, अब पांचवा प्रश्न देखिए, नमक का दरोगा कहानी के कोई दो अन्य शीर्षक बताते हुए उसके आधार को भी स्पष्ट कीजिए। अब देखिए बेटा, इसमें दो शीर्षक आराम से हो सकते हैं, क्या किस प्रकार से हो सकते हैं इसके दो शीर्षक? देखिए, नमक का दरोगा इसमें शीर्षक है, ईमानदार नमक का दरोगा हो सकता है इसमें, ठीक है, क्योंकि जो नमक का दरोगा वो मुंशी जी थे, वंशीधर जी थे, ठीक है, तो वो क्या थे, ईमानदार थे, ठीक है, तो ईमानदार दारोगा भी इसका शीर्षक हो सकता है। ठीक है बेटा, क्या हो सकता है, ईमानदार दरोगा भी इसका शीर्षक हो सकता है। ठीक है, और दूसरा शीर्षक इसका क्या हो सकता है, सत्य की जीत भी हो सकती है। लास्ट में किसकी जीत होती है, सत्य की जीत होती है। तो जो दूसरा शीर्षक है इसका क्या हो सकता है, सत्य की जीत। ठीक है बेटा, दो शीर्षक इसके हो सकते हैं। ठीक है, पहला तो हो सकता है ईमानदार दरोगा और दूसरा क्या हो सकता है? सत्य की जीत। अब देखिए किस प्रकार से ईमानदार दरोगा इसमें हो सकता है। ठीक है, ईमानदार दरोगा किस प्रकार से हो सकता है कि ईमानदारी को इसमें बताया गया है, ईमानदारी के महत्व के बारे में इसमें बताया गया है और जो वंशीधर जी हैं उसको ईमानदार व्यक्ति के बारे में चित्रित किया गया है। ठीक है, कि किस प्रकार से ईमानदारी के कारण, ठीक है, उन्हें अपनी सरकारी नौकरी को भी छोड़ना पड़ा था। ठीक है, और उसी ईमानदारी नौकरी के कारण, यानी जब उसने ईमानदारी की नौकरी की थी तो अपनी उसी ईमानदारी के कारण जो पंडित अलोपीदीन जी हैं, ठीक है, उन्होंने उनकी ईमानदारी से प्रभावित होकर के उन्हें किसकी नौकरी दे दी थी? मैनेजर की नौकरी दे दी थी। ठीक है बेटा, और जो दूसरा है सत्य की जीत, सत्य की जीत किससे जुड़ा, यानी जो सत्य की जीत है वो कहानी का क्या है, मूल उद्देश्य है। ठीक है बेटा, जो सत्य की जीत है वो क्या है, कहानी का मूल उद्देश्य है। ठीक है, किस प्रकार से जो जो वंशीधर जी हैं, ठीक है, किस प्रकार से वंशीधर जी अपनी ईमानदारी और कर्तव्य निष्ठा के कारण, यानी अपनी ईमानदारी को उन्होंने नहीं छोड़ा, अपनी कर्तव्यनिष्ठता को नहीं छोड़ा और अपने इसी मार्ग पर चलते हुए उन्होंने क्या किया था, संघर्ष किया था। ठीक है, और इसी संघर्ष के कारण किसकी जीत होती है, अंत में सत्य की जीत होती है। ठीक है बेटा, अब आगे देखिए इसमें क्या बताया गया है। जो छठा प्रश्न है उसमें क्या बताया गया है कि कहानी के अंत में अलोपीदीन के वंशीधर को मैनेजर नियुक्त करने के पीछे क्या कारण हो सकते हैं, तर्क सहित उत्तर दीजिए। आप इस कहानी का अंत किस प्रकार करते। ठीक है बेटा, क्या इसमें बताया गया है कि मैनेजर जो वंश जो अलोपीदीन है उन्होंने वंशीधर को क्या नियुक्त कर दिया था, मैनेजर नियुक्त कर दिया था। तो इसके पीछे क्या कारण हो सकता है, यानी जो पंडित अलोपीदीन है, ठीक है, उन्होंने अपनी जो अपार संपत्ति थी, जो धन दौलत थी, ठीक है, उन उसका स्थायी मैनेजर किसको नियुक्त कर दिया था, वंशीधर जी को नियुक्त कर दिया था। ठीक है, तो इसका कारण क्या है, कारण ये है कि वो जानता था, यानी पंडित अलोपीदीन तो स्वयं तो क्या था, भ्रष्ट था, परंतु वो क्या जानता था, जो वंशीधर जी हैं उनकी ईमानदारी और कर्तव्यनिष्ठता को भी वो जानता था। ठीक है, उससे वो क्या था, प्रभावित था और अपनी संपत्ति की सुरक्षा के लिए उसे ऐसे ही ईमानदार और कर्तव्यनिष्ठ व्यक्ति की ज़रूरत थी, इसलिए उन्होंने जो मुंशी वंशीधर जी हैं उनको अपने यहाँ पर नियुक्त कर लिया था। ठीक है, क्योंकि असत्य पर सत्य की जीत होती है। ठीक है, यानी सत्य की जीत ही इस कहानी का मूल आधार है, मूल उद्देश्य ही क्या है, असत्य पर सत्य की जीत है। ठीक है, तो इसमें क्या बताया गया है कि इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं, इसके पीछे ये कारण हो सकते हैं, यानी उसको नियुक्त करने के पीछे कि पंडित अलोपीदीन स्वयं तो क्या था, भ्रष्ट था, लालची था, ठीक है, भ्रष्टाचार को अलाउद्दीन जी बढ़ावा दे रहे थे, ठीक है, इसलिए वो स्वयं भ्रष्ट था तो दूसरों पर भी वो विश्वास नहीं करता था। ठीक है, और जो उसका संबंध था वो भी कैसे लोगों से था, भ्रष्ट लोगों से था, ठीक है, परंतु जब उनकी जो मुलाकात है वो वंशीधर जी से हुई, ठीक है, तो वंशीधर जी को वो किसी भी कीमत पर खरीदने के लिए क्या नहीं हुए थे, सक्षम नहीं हुए थे, यानी सफल नहीं हुए थे, ठीक है, वो ईमान उनकी यानी मुंशी मुंशी जो वंशीधर जी हैं उनकी ईमानदारी और कर्तव्यनिष्ठता को वो खरीद नहीं सके थे, ठीक है, इसलिए वो उनकी ईमानदारी और कर्तव्यनिष्ठता से क्या हो गए थे, प्रभावित हो गए थे। ठीक है बेटा, तो उनको ऐसी ही व्यक्ति की क्या थी, आवश्यकता थी, इसलिए उन्होंने अपनी संपूर्ण जायदाद, अपनी संपूर्ण संपत्ति का स्थायी मैनेजर है वो मुंशी वंशीधर जी को नियुक्त कर दिया था। ठीक है बेटा, इसलिए सत्य यानी असत्य पर जो सत्य की जीत है वो इस कहानी का मूल उद्देश्य है। ठीक है, तो जो आगे पाठ है उसको हम कल पढ़ेंगे।